तो दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं कुछ लोगों को मास पहनने प्रोब्लम होती है कि उनका चेहरा चोटा है बड़ा होता है तो ऐसे लोगी परिशानी को देखते वे हम एक नई ट्रिक लेकर आए जिसका इस्तिमाल करने के बाद बहुत ही आसान और बहुत अच्छा तरीक सब्सक्राइब के साथो होगी लंबाइव और चोड़ाई कुछ परकार होगी लंबाई होगी साढ़े-ार्ट-इंच, और चोड़ाई होगी पाँच इंच अब आपने ज़ुरत के मुताबिक छोटी या बड़ी सिंगल पैड लेनी है और इसको इस परकार देंगे डबल लेयर में पोल्ड कर देना है अब हम लेंगे अपने कोटन के टुकड़े को यहां पर इस तरीके से रखेंगे और उसके उपर हमने पैड र लगा देना है अब आपने कपड़े की कटिंग करने और कटिंग करने के लिए निशान से डेड़ पेर अदमाव छोड़ देवे आपने कटिंग कर देनी है अब आपने अपने चार पीस में से दो पीस निकालने हो और एक तरफ रख देने है नमास्क बनाने के लिए जिस कपड़े का भी फ्रेंट में यूज करना है वो कपड़ा लेंगे और इस पर काट डबल लेयर में फोल्ड कर लेना है और किसके ऊपर हम अपने जो लाइनिग है उसको हम रखेंगे और इसके बराबर कटिंग कर देंगा अब आपने अपनी लाइनिंग और अपने कपड़े को आपस में स्टिच करना है और स्टिच करने के लिए इस परकार आपने कपड़े है उपन डाइनिंग को मिला कर रखेंगा और चारो तरफ सिलानी लगा देंगे दोनों पी की आपस में जोइंट करने के बाद हमने लेक पिता है और इसके बाद हम बनाएंगे पाइपिन और पाइपिन बनाने के लिए हम लेंगे उरेब कपड़ा और इसके साथ लेंगे हम सूती धागी की ढोरी और धरी को इस परकार अपने कपड़े के बीच में रखेंगे और कपड़े को डबल लेयर में फोल्ड कर देना है और तो फोल्ड करने के बाद हमने यहां पर लगाने हैं सिलाई और सिलाई लगाने के लिए आपको चेंज करने को और अपना फुट यानिके सिंगल फुट का आपने इस्तिमाल करना है और इसको आपने यहां पर इस तरीके से रखना है और सिलाई लगा देना है पाइपिन बनाने के बाद आपने डेट पेर का दबाओ छोड़ना रुभागी कपड़ा कटिंग करके निकाल देना है अब आपने अपने सिंगल पीस लेना है और इसके ओपर अपनी पाइपिन को यहां पर इस तरीके से रखना है किनारे से किनारा मिलाते हुए और अपनी पाइपिन के किनारे पर आपने सिलाई लगा देनी है अब आपने अपने दूसरा पीस लेना है और उसको इसके ओपर यहाँ पर किनारे से किनारा मिलाते हुए लगा देना है और सेम इसी तरीके से आपने यहाँ पर सिलाई लगानी है अब आपने पीस को ओपन करने है और यहाँ पर नाखुल लगा लेना है और नाखुल लगाने के बाद आपने यहाँ पर किनारे से लगानी है आपका फरड पीस तयार होने के बाद आपने इसको फिलहाल एक तरफ रख देना है अब हमने लेनी है अपने जो डबल पीस थे ये लाइनिंग है इसको हम अंदर ये तरफ यूज़ करेंगे और यहाँ पर हमने एक तेरे करीब सिलाए लगा लेनी है इस पर का सिलाए लगाने के बाद हमने अपने पीस को उपन करना है और यहाँ पर हमने नाखुल लगा लेना है नाखुल लगाने के बाद हमने यहाँ पर अपने जोड को एक तरफ फोल्ड करने के बाद किनारे की सिलाए लगा लेनी है और आपका नंदर वाला पीस तयार होने के बाद आपने पैड लेनी है और पैडको इस परकार रिल्टा कर लेना रिल्टा करने के भाद यहां पर आपने लगा लेना रिशान वीस्भैर मिलाने की कोशिश करें और इस परगार कपड़े को खीच ले आनिके कपड़े का जो नमी है जोले सब निकालने की कोशिश करें और इस परगार अपने पीस को उटा कर लेना है और यहां पर चारो तरफ आपने सिलाई लगानी है जिससे के अंदर का जोल अंदर ही रहे इस पर लेए आनिके की को खीच आ लेगार पूरे किनार पसला है गुगाटे के बाद आपने एक्स्ट्रा कपड़ा कटिंग करके निकाल देना है अब आपने पैड को इस प्रकार लेना है यहाँ पर और इस तरीके से दोनों गोलों पर निशान लगा देना है इस प्रकार निशान लगाने के पाद हमने अपना फ्रंट वाना पीस लेना है और दोनों निशानों पर अपनी पाइपिन को मिला देना है जिससे कि हमारी पाइपिन का सेंटर आउट ना हो और इस तरीके से इसको खीच लेना है कोशिश करना है कि हमारी पाइपिन विकुप इस सेंटर में ही लगा इस तरीके से और ऐसे करने के बाद सुनी की मदद से कच्छी सिलाई लगा लेनी है इस सेंटर में ही लगा लेनी ही लगा लेनी ही लगा लेनी है चारो दरब कच्छी सिलाई लगाने पर बाद हमने पने पैड़ को लटा करना है और यहां अपर धीरे धीरे कच्छी सिलाई लगा देनी है अब हमने एक्स्टा कपड़े को कटिंग करके निकाल देना है पैड तयार होने के बाद इसको एक तरफ रख देते हैं अब हमने यह इस्टेप पट्टी जिसकी लंबाई होगी 16 इंच और चोड़ाई होगी तकरीबन 15 इंच इस्टेप पट्टी को हमने इस परकार वन साइड फोल्ड करना है और फिर इसको दूसरी साइड भी फोल्ड कर देना है और हमने यहाँ पर बारिक सी स्टेप पट्टी लगानी है और इसके बाद हमने इसके बीचों के सिलाई लगा देनी है सेम इसी तरीके से हमने चार स्टप पढ़के तयार कर लेनी है और अब हम लेंगे अपनी पैड और पैड पर हमने करना क्या है यहां से हम एक इंच इधर और एक इंच इधर निशार लगाएंगे दोनों साइट और इन निशान पर हमने अपनी स्टेप पट्टे जोइंट करनी है और जोइंट करने के लिए यहां पर इस तरीके से लखेंगे यह देखिए और यहां पर हमने सिलाएं लगा देगे इसके बाद आपने एक डेडिन चोड़ी और एक पट्टी लेनी है और इस पट्टी पर यहां पर वन साइड इस तरीके से फोल्ड करना है तकरीबन एक पैर और यहां पर सले लगा देनी है अब आपने एक पट्टी लेनी है और इस प्रकार थोड़ असा आदें चे गरीब फोल्ड करना है इसको और मास्क पर यहां पर किनारे पर रखेंगे और एक पैर पी सिलाएं लगाएंगे और पूरे मास्क पर राउंडली सिलाएं खमालेंगे अब तैस कुल टा द ouais अब जांट। जब ―गा बेक पाक पर अज़ है झाल प्टी दीलाएंवेंगे और कि अज़ाएंगे । यद हम्वाटेंगे ज़गगांगे ज़ प्रही उड़ अब तूम आपएंगेंगे ज़ पहीं। अपने मास्क को इस परकार ओल्ड करना है बाहर की तरफ और अपनी पट्टी को इस तरीके से ओपन कर देना है और यहां पर हमने लगाना है नाखून अपनी पट्टी को जोड की तरफ से इस परकार फोल्ड करना है अंदर की तरफ यह देखे और यहां पर किनारे पर सलाय लगा देनी है उस्तलुप्ष्ण परकार लकी तरफ से उस्तलुप्ष्णून क्यं लगाल कर सकती कर साद़्त्त थाग Flas तो दोस्तों जैसे कि आप देख रहे हैं हमारा मास्क बन का तयार है यह देखिए चारों तरफ से यह गुम है अंडर्ग्राउंड कहीं से कोई भी धाग आया कपड़ा नहीं निकला हुआ यहां पर जो मानी स्टेफ पड़ती है काफी मजबूत है कहीं भी टूटेंग नहीं और यह काफी लंबी है आप अपने चेहरे के अनुसा पर साइस के चोटा बड़ा कर सकते हैं आपको बांधने में कप्रिटेबल होगा दोस्तों अगर आपको हमारे वीडियो अच्छे लगा हो तो हमारा वीडियो लाइक शेयर और प्लीज हमारे चैनल सब्सक्राइब करें और साथ बेल अगम क्लिक करें ताकर मारे हर नए वीडियो नोटिफिक्रेशन आपको मिलती रहें बांगा हो इटने में अभणते प्लीज हमारे का शैर यीडियो अंभते नोट साथिफ को सभू हमारे नागर रहें जा जढ गउआतान के रहें इपक्रेश शेशेवागी मारे रहें विबवा नरल में झाल झाल